वजिरिक्स एक्ष्चेंज पर जिस भी बैंक अकाउंट को आपने लिंक कर रखना है उस बैंक अकाउंट का आप किस प्रकार से आएंगे and क्या लिंक बैंक अकाउंट को खटाने के बाद में आपके वालेट में जो फंड पढ़ा हुआ है उस पे कुछ impact पड़ेगा इसके अलावा आप जो नया bank account link करने वाले हैं उसको link करने से पहले किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है तो बहुत कुछ इस वीडियो के माददन से step-by-step detail में बताने वाला हूं वजीरिक्स exchange से bank account को हमेशा के लिए अटाने के लिए सबसे पहले आपको वजीरिक्स exchange का mobile application आपके mobile में install कर लेना है जो भी आपका registered email ID, password है उसको डाल के login कर लेना है उसके बाद में first look कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा उपर आपको एक user and setting का logo दिखाए देगा यहाँ क्लिक करेंगे उसके बाद में आपकी personal detail आपको दिखाए देगी उसके बाद में आपको काफी सारे settings के option भी देखने के लिए मिल जाएगे यहाँ पर आपको एक option देखने के लिए मिलेगा इसके अलावा अगर आपनी UPI भी लिंक कर रखा है तो UPI वाले option में आपकी जो UPI ID होगी वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी अब मेरा मानना personally यह है कि आप एक नए user है फिलाली आया है छे साथ महीने हुई है तो आप एक bank account ही link रखें यान कि multiple ना रखे एक से अधिक क्याकि आपको अगर नहीं पता से लेगा primary bank account कौन सा है तो फिर deposit में withdrawal में आपको issues हो जाएंगे तो सरफ एक ही bank account आप यहाँ पर link रखें जैसे कि मेरा है हाँ पर already एक bank account link है verify है लिकिन मैं इसको हटाना चाहता हूँ for example तो सबसे पहले मैं यहाँ क्लिक करूँ गारे मुशे करने के बाद मैं पूछा जा रहा है कि आप स्षोर होना कि आप अपना जो bank account है simply वो में रिमू करना चाहते है definitely मैं तो करना ही चाहता हूँ रिमू पर क्लिक करूँ गा जैसे ही मैं रिमूु पर क्लिक करूँ पूरे step को अच्छे से समझे फिर ही आप decide कीजिए कि कौन सा bank account और कौन सा UPI ID आपको link करना है सबसे पहली बात आपका जो भी नाम है वजीर X exchange में उसी नाम का आपको bank account link करना है तो यहां से यह तो clear हो जाता है कि bank account आप सरफ अपने ही लगा सकते हैं यहां कि family members का नहीं लगा सकते हैं या फिर आप यह बूल सकते हैं कि जिसके भी नाम से आपने KYC किया वजीर X exchange में उसी का सरफ bank account आप लगा सकते हैं दूसरा point आप यहां पे कोई भी digital payment bank नहीं लगा सकते हैं जैसे PTM का हो गया payment bank, LTL का हो गया, LTL money जो भी है तो आप वो नहीं लगा सकते हैं आप जो branch में account खुलवाते हैं न वो आला bank account आपको यहां पे लगाना है और उसका आपके पास UPI होना चीए किसी भी mobile में आपनी UPI setup कर रखा हो for example Google पे, phone पे या फिर भीम UPI या other आप किसी भी platform को use करते हो fourth point, अगर आपके पास internet banking है तो बहुत अच्छा है, जो भी आप bank account यूज कर रहे हैं उसका, क्योंकि काफी बर UPI काम करता ही नहीं है 99% नहीं करता है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ हो सकता है कि आप इस वीडियो को एक-दो साल बात देखे उस समय काम करें, इस खेर वो अलग बात है इस समय सरफ हाँ पैसे deposit कर सकते हैं internet banking के माध्यम से या mobile banking के माध्यम से सो कॉसिस करें कि यहाँ पे वो bank account link करें जिसका आपके पास internet banking या mobile banking हो fifth point, आप जो भी bank account link कर रहे हैं कॉसिस कीजिए कि वो state bank of India का ना हो यानि कि SBI का ना हो, अगर आपको कल issues होंगे transaction में, सो SBI वाले सुनेंगे नहीं and आप उनको समझा समझा के ठक जाओगे अगर आपका branch manager बहुत अच्छा है या फिर branch में काम करने वाले बहुत अच्छे हैं क्योंकि सब एक जैसे नहीं होते हैं यहां पर बिल्कुली एकदम अलगी level है system तो मैं तो आपको suggest करूँगा कि SBI को add ना करे तो बहुत अच्छा है, कभी अगर payment में दिक्कत हो गया तो branch वाले आपकी नहीं सुनने वाले हैं इसके अलावा आप कोई भी bank account यूज कर सकते हैं तो कुछ basic detail है, वो आपने समझ ली है अब आप अपना decide कीजे कि आपके पास ऐसा कौन सा bank है जिसको आप link करना चाहते हैं अब उस bank account की detail कुछ इस परकार से आपको यहां पर submit करनी है bank account वाले option में सबसे पहले हैं alias, इसका मतलब क्या है आपका उपनाम यहनकी bank account में आपका क्या नाम है for example मेरा नाम रिंकुस है नहीं है मेरा bank में भी यही होगा basic सी बात है so bank account में जो भी नाम है वो मुझे लिखना है अगर बगर कुछ भी आपको नहीं लिखना है उसके बाद में जो भी आपका account number है वो आपको डालना है account number वापस से confirm करना है आपके check या फिर आपकी जो passbook है उसमें आपके bank के जो IFSC code है वो लिखे होंगे so वो IFSC code आपको लिखने है उसके बाद में account type account आपका saving है या current है वो आपको यहाँ पर select करना है mostly user का saving bank account ही होता है passbook में भी लिखा होगा so saving है तो saving and current है तो current bank account आपको यहाँ पर select कर लेना है मैंने आपके अपनी complete detail डाल दी है जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर tick-tick का माग आ चुक है यानि कि जो भी मैंने detail प्रोवाइड करवाई है वो सब ठीक है उसके बाद में मैं submit पर click करूँगा submit पर click करने के बाद में मुझे हाँ पर बोला जा रहा है कि आप एक बार final confirm कर लीजिए कि आपके detail ठीक है ना यानि कि आपको एक बार cross verify कर लेना है उसके बाद में मुझे लगता है कि हाँ सब कुछ ठीक है yes save it पर मैं click करूँगा उसके बाद मैं process होगा उसके बाद मैं आपने जो भी security enable कर रखिये उसके अनुसार आपको यहाँ पर OTP प्रोवाइड करवाना है जैसे कि मेरे mobile पर भेजा गया है OTP डालूँगा and यहाँ पर authenticate पर click करूँगा जैसी मैं authenticate पर click करूँगा जो मेरा payment option होगा वो successfully यहाँ पर add हो जाएगा लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है कि verification pending अब इसमें कितना time लगेगा इस bank account को verify होने में so minimum आप बोल सकते हैं कि one second and maximum आप बोल सकते हैं कि 72 hours तक आपको time लग सकता है तो आप देखते हैं कि कितना time मुझे लगता है एक बज़ के 55 मिनट पे मैंने अपना bank account link किया है और देखते हैं कितने time में जो मेरा bank account वो link हो जाता है दूसरा option है UPI का so मैं आपको suggest करूँगा कि आप UPI add मत कीजिए क्योंकि UPI किसी भी कामगा नहीं है फिलाल तो और मुझे नहीं लगता कि इसका कोई use case होगा आने वाले time में भी जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा bank account वेरिफाई हो चुक है दो वजे ही मेरा bank account वेरिफाई हो चुक है सो कुछी आसान से step follow करके आप वजीरिक्स exchange में अपना bank account link कर सकते हैं